Hello friends, good morning. मैं हूं आपका दोस्त राहुल और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the study 2.0 पर। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं 18 फरवरी 2024 के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में ज़रूर देना है दोस्तों। और हर रोज़ की तरह रिवीजन पॉइंट भी रखे गए staticgk के, तो लास्ट तक जरूर देखिए, आपको ज़रूर पसंद आएगी दोस्तों। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिल पाए। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है थोड़ा सा लेट हो गई है कुछ कारणों की वजह से, तो कोई बात नहीं, आइए शुरू करते हैं आज का पहला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, फरवरी 2024 में किस भारतीय राज्य ने काजी नेमू नींबू को अपना राज्य फल घोषित किया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, असम ने किया है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। असम ने इसका जो है, जो नेमू नींबू है, इसको अपना राज्य फल घोषित किया है। तो आइए थोड़ा सा डिटेल में जानते हैं दोस्तों। जो असम के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्व शर्मा के नेतृत्व में सरकार ने काजी नेमू साइट्रस लिमोन को राज्य फल घोषित किया है, याद रखिएगा। और इस कदम का उद्देश्य काजी नींबू की खेती और निर्यात को बढ़ावा देना है, जिसमें वाणिज्य वृक्षारोपण और निर्यात में वृद्धि देखी जाएगी, तो याद रखिएगा। आइए क्वेश्चन नंबर दो है। क्वेश्चन नंबर दो मेरा है, बिहार विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, नंद किशोर यादव को चुना गया है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नंद किशोर यादव को विधानसभा जो है बिहार का जो है अध्यक्ष चुना गया है विधानसभा के, तो याद रखिएगा। आइए डिटेल में जानते हैं दोस्तों। ये भाजपा के वरिष्ठ नेता हैं जो नंद किशोर यादव, इनको सर्वसम्मति से बिहार विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया है। राज्य विधानसभा की विशेष बैठक में चुनाव की प्रक्रिया के बाद उनको अध्यक्ष चुना गया है। और मुख्यमंत्री जो नीतीश कुमार हैं वो और विपक्ष के नेता तेजस्वी याद-, प्रसाद यादव नए अध्यक्ष के साथ आसन तक गए हैं, तो याद रखिएगा।
आइए दोस्तों बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। क्वेश्चन नंबर थ्री है हमारा कि 5 से 14 फरवरी 2024 तक आयोजित सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता किसने की है? तो बासठवें सत्र की अध्यक्षता याद रखिएगा, बासठवां सत्र है और इसकी जो अध्यक्षता की है और सामाजिक विकास आयोग की, वो की है रुचिरा कंबोज ने। यहाँ पर देख पा रहे हैं रुचिरा कंबोज को, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, रुचिरा कंबोज। आइए दोस्तों डिटेल में जानते हैं। संयुक्त राष्ट्र में भारत की जो स्थायी प्रतिनिधि हैं वो हैं रुचिरा कंबोज। इन्होंने 5 से 14 फरवरी तक सामाजिक विकास आयोग के बासठवें सत्र की अध्यक्षता की है। सत्र के दौरान चार प्रस्तावों को सफलतापूर्ण अपनाया गया है इसमें, जिनमें से सामाजिक विकास के लिए देखभाल और सहायता प्रणालियों को बढ़ावा देना और अफ्रीका के विकास के लिए नई साझेदारी के सामाजिक आयाम तैयार करना। 2025 में सामाजिक विकास आयोग के तिरसठवें सत्र की जो अध्यक्षता करेगा वो पोलैंड करेगा। ये भी बात आप नोट करके रखना। तो तिरसठवें सत्र की अध्यक्षता पोलैंड करने वाला है दोस्तों। अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है कि पहले digital India future skill summit का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? तो इसका जो आयोजन है दोस्तों गुवाहाटी में किया जा रहा है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये भी बात याद रखना, पहला डिजिटल इंडिया है फ्यूचर स्किल समिट का, तो इसका जो आयोजन है गुवाहाटी में किया जा रहा है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। आइए डिटेल में जानते हैं दोस्तों। केंद्रीय मंत्री जो हैं राजीव चंद्रशेखर ने डिजिटल इंडिया फ्यूचर स्किल शिखर सम्मेलन 2024 का उद्घाटन किया है। तो किसने किया उद्घाटन? जो केंद्रीय मंत्री हैं राजीव चंद्रशेखर ने। इसका जो आयोजन है इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और राष्ट्रीय इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी संस्थान के माध्यम से इसका जो है आयोजन किया जाएगा, तो याद रखिएगा। अब दोस्तों बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फाइव है और आपसे पूछा गया है कि भारत की पहली हेलीकॉप्टर आपातकालीन चिकित्सा सेवा किस राज्य में शुरू होने वाली है? तो ये जो भारत में पहली होगी, याद रखिएगा दोस्तों, भारत में पहली हेलीकॉप्टर आपातकालीन चिकित्सा सेवा होगी। तो ये जो शुरू होने वाली है दोस्तों, ये शुरू होने वाली उत्तराखंड में। तो ऑप्शन नंबर हमारा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो option number A right answer हो जाएगा उत्तराखंड, याद रखिएगा। डिटेल में जानते हैं दोस्तों, भारत की पहली है, याद रखिएगा, भारत की पहली हेलीकॉप्टर आपातकालीन चिकित्सा सेवा जो है वो उत्तराखंड में शुरू की जाएगी। यह सेवा ऋषिकेश में, याद रखिएगा, यह सेवा जो है ऋषिकेश में अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान में संचालित होगी। संजीवनी नाम की इस योजना का उद्देश्य है, तो याद रखने का, संजीवनी नाम की इस योजना का जो उद्देश्य है वो हेलीकॉप्टरों का उपयोग करके चिकित्सा आउटरीच और आघात देखभाल सेवा का विस्तार करना इसका जो है उद्देश्य बताया गया है, तो याद रखिएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर जो हमारा है क्वेश्चन नंबर सिक्स है, I R C T C, I R C T C के नए प्रबंधक निदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा Sanjay Kumar Jain, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो संजय कुमार जो जैन हैं वो I R C T C के नए प्रबंधक निदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए डिटेल में जानते हैं दोस्तों। भारतीय रेलवे यातायात सेवा के अधिकारी हैं ये, और संजय कुमार जैन ने भारतीय रेलवे खान पान और पर्यटन निगम लिमिटेड जो है I R C T C के अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक के रूप में पदभार ग्रहण किया है। संजय कुमार जो जैन है एक योग चार्टर अकाउंट्स जो है रहे हैं पहले, तो संजय कुमार जो जैन है क्या रहे हैं, योग्य चार्टर्ड अकाउंटेंट रहे हैं, और इन्होंने इससे पहले जो है मुंबई के मंडल रेल प्रबंधक के रूप में भी कार्य कर चुके हैं। तो ये पहले मुंबई, इससे पहले जो है मुंबई के मंडल रेल प्रबंधक के रूप में भी कार्य कर चुके हैं, तो याद रखिएगा। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय जो सॉरी फरवरी 2024 तक एसबीआई कैपिटल मार्केट्स के नए प्रबंधक निदेशक और सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये जो नियुक्त किया गया है वीरेंद्र बंसल को यहाँ पर देख पा रहे हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो है वीरेंद्र बंसल को एसबीआई कैपिटल मार्केट के नए प्रबंधक निदेशक और सीईओ के रूप में चुना गया है, तो वीरेंद्र बंसल इसका राइट आंसर हो जाएगा। आइए डिटेल में जानते हैं दोस्तों। वीरेंद्र बंसल को एसबीआई कैपिटल मार्केट्स का नया प्रबंधक निदेशक और सीईओ के रूप में चुना गया है और वह इस भूमिका में राजकुमार सिन्हा की जगह लेने वाले हैं। तो इससे पहले राजकुमार सिन्हा हैं, अब उनके स्थान पर जो है वीरेंद्र बंसल को इस पद पर नियुक्त किया गया है। एसबीआई कैपिटल मार्केट जो है वो भारतीय स्टेट बैंक की पूर्ण स्वामित्व वाली सहायक और निवेश बैंकिंग शाखा है। अब दोस्तों आइए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में। क्वेश्चन नंबर एट है हमारा कि कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट, याद रखिएगा कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोडक्ट प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो ये जो किया गया है समझौता दोस्तों वो किया गया है बीपीसीएल के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो कोचीन इंटरनेशनल एयरपोर्ट लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए बीपीसीएल के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब आइए डिटेल में जानते हैं। कोचीन जो इंटरनेशनल है एयरपोर्ट है, इसने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए भारतीय जो पेट्रोलियम है बीपीसीएल के साथ समझौता किया है, तो याद रखिएगा। और इस प्रोजेक्ट के तहत जो हवाई अड्डा परिसर में 1000 किलोवाट का ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट स्थापित किया जाएगा। तो इसके ही तहत जो है जो हवाई अड्डे हैं उनके परिसर में जो है 1000 किलोवाट का जो ग्रीन हाइड्रोजन है प्रोजेक्ट उसको स्थापित किया जाएगा, ये बताया गया है। और कोचीन जो एयरपोर्ट है वो ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के स्थापित करने वाला देश का पहला एयरपोर्ट बन जाएगा। तो याद रखिएगा, पहला एयरपोर्ट बन जाएगा। ऐसा होता है तो Cochin airport green hydrogen project स्थापित करने वाला पहला एयरपोर्ट बन जाएगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 है कि फरवरी 2024 में जापान में अप्रत्याशित मंदी के बाद हाल ही में कौन से देश दुनिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन गया है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों, इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी जर्मनी इसका राइट आंसर है, याद रखिएगा। जर्मनी जो है जापान में अप्रत्याशित मंदी के बाद हाल ही में जो है देश जो बना है, जो तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश, वो जर्मनी बन चुका है, याद रखिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर जो डिटेल में, जापान जो है अप्रत्याशित रूप में मंदी की चपेट में आ गया है, क्योंकि जो पिछली तिमाही है यहाँ पर, वहाँ पर 3.3% की गिरावट के बाद 2023 की जो आखिरी तिमाही में इसकी अर्थव्यवस्था जो है वो 0.4% सिकुड़ गई है या कम हो गई है। और जापान की मंदी के साथ जो जर्मनी है अब 4.5 ट्रिलियन डॉलर की जीडीपी के साथ संयुक्त राज्य अमेरिका और चीन से पीछे रहकर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा अर्थव्यवस्था वाला देश बन गया है, तो याद रखिएगा। अब आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर 10 है कि भारतीय हैमर थ्रोवर रचना कुमारी पर डोपिंग के आरोप में कितने साल का प्रतिबंध लगाया गया है? तो हैमर थ्रोवर हैं रचना कुमारी, इन पर डोपिंग का आरोप लगाया गया है, तो कितने वर्ष का लगाया गया है ये पूछा गया है। तो उनको जो है 12 वर्ष का इन पे जो है प्रतिबंध लगाया गया है। तो ऑप्शन नंबर इसका जो है डी राइट आंसर हो जाएगा। यह है रचना कुमारी, तो इन पे डोपिंग का आरोप लगाया गया है और 12 वर्ष तक इनका आरोप लगाया गया है, तो याद रखिएगा।
जो एथलीट और इंटीग्रिटी यूनिटी और राष्ट्रीय डोपिंग रोधी जो एजेंसी है नाडा, और एक होती है वाडा, वो विश्व पे होती है, और नाडा जो है वो राष्ट्रीय जो है डोपिंग रोधी एजेंसी है, ने डोपिंग रोधी नियमों के उल्लंघन के लिए दो एथलीटों पर प्रतिबंध लगा दिया है। और एक एथलीट तो है रचना कुमारी, जिन पर 12 साल का प्रतिबंध लगाया गया है, और निर्मला जो श्योराण है इन पर भी डोपिंग रोधी नियमों के उल्लंघन के लिए प्रतिबंध लगाया गया है। तो निर्मा, निर्मला जो है श्योराण, इन पर भी प्रतिबंध लगाया गया है, और रचना कुमारी पर भी 12 साल का प्रतिबंध लगाया गया है। तो याद रखिएगा। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 11 के बारे में। क्वेश्चन नंबर 11 है कि आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की सह मेजबानी इनमें से किस देश द्वारा की जाएगी? तो ये दोस्तों की जाएगी संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा, यूएसए के द्वारा। तो ऑप्शन नंबर जो इसका है सी, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो याद रखिएगा जो आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 की सह मेजबानी है वो जो है संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा की जाएगी। तो आइए डिटेल में जानते हैं थोड़ा सा दोस्तों। पहली बार संयुक्त राज्य अमेरिका जो है वो जून 2024 में एक वैश्विक क्रिकेट प्रतियोगिता जिसका नाम है टी ट्वेंटी विश्व कप की मेजबानी करने वाला है। और इस योजना की जो सह मेजबानी है वो वेस्ट इंडीज के अधिक स्थापित क्रिकेट के देशों के साथ की जाएगी। और टी ट्वेंटी क्रिकेट विश्व कप जो है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद द्वारा आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है। तो ये जो है वो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के द्वारा आयोजित एक अंतर्राष्ट्रीय टूर्नामेंट है। और इसका जो पहला संस्करण हुआ था वो 2007 में दक्षिण अफ्रीका में खेला गया था। तो याद रखिएगा दोस्तों, ये था लास्ट हमारा क्वेश्चन। तो दोस्तों आइए staticgk का रिवीजन करते हैं आज का। staticgk में है पहला क्वेश्चन कि स्वेज नहर किसे जोड़ती है? तो स्वेज नहर जो है दोस्तों वो जोड़ती है लाल सागर को भूमध्य सागर से। तो याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे दीन ए इलाही धर्म किसने चलाया, तो ये अकबर ने चलाया था। सहरिया जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो राजस्थान में पाई जाती है। खुदाई खिदमतगार की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी खान अब्दुल गफ्फार खान ने। मेगास्थनीज किसकी, किसका राजदूत था? तो ये सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारत की दूसरी महिला आपसे पूछे तो वो हैं संतोष यादव। नेक्स्ट है, भारत में सबसे लंबा रेलवे जो है रेल मार्ग कौन सा है? तो ये है उत्तर रेलवे मार्ग।
भारतीय सेना के सर्वोच्च सेना कमांडर कौन होते हैं? तो वो होते हैं राष्ट्रपति होते हैं। भारतीय सेना के सर्वोच्च सेना कमांडर राष्ट्रपति होते हैं। भारत में सर्वाधिक चावल उत्पादक जो राज्य है वो कौन सा है? तो वो है पश्चिम बंगाल राज्य। अगर आपसे पूछे फतेहपुर सीकरी का निर्माण किसने करवाया, तो जो है मुगल सम्राट हैं जो अकबर, इनके द्वारा करवाया गया। तो दोस्तों आपको पसंद आया होगा staticgk का रिवीजन। तो दोस्तों याद रखना यह था आज का रिवीजन staticgk का। तो कल का हमारा प्रश्न था, आपसे पूछा गया था कि भारत में सेमीकंडक्टर नीति लागू करने वाला चौथा राज्य कौन सा बना है? तो इसका जो राइट आंसर था उत्तर प्रदेश, इसका राइट आंसर था। दोस्तों आज का हमारा प्रश्न है आपसे कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने किस राज्य में खेलो इंडिया यूथ गेम 2023 का उद्घाटन किया है? तो इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आप इसको कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का दोस्तों। तो दोस्तों बताएं आपको आज का वीडियो कैसे लगा। आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिल पाए। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं दोस्तों कि आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी। तो सभी दोस्तों को जय हिंद, जय भारत। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।